नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। खास खबर लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। खास खबर ये है, पिछले दिनों हमने आपको एक खबर दिखाई थी। खबर दिखाई थी, एक पीड़ित है, पवन तिवारी उनका नाम है, जो आउटसोर्सिंग एक कंपनी है ट्रिग, उसके कर्मचारी थे, बिजली विभाग के लिए वो काम करती थी कंपनी। और एक लाइट सुधारने के दौरान चूंकि वो उस कंपनी के से कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पर एक कर्मचारी के तौर पर काम कर रहे थे, पवन तिवारी का करंट लगने से पूरा हाथ जल गया और नौबत ये आ गई कि अब हाथ काटना पड़ेगा। इसको लेकर जब तमाम सामाजिक संगठन, कांग्रेस नेता कुंज बिहारी तिवारी, इन सब ने आवाज़ उठाई। आवाज़ ये उठाई कि आखिर जिन पैमानों पर कंपनी काम कर रही है, ट्रिग कंपनी जिस तरह से काम कर रही है, ना वहां पर काम करने वाले कर्मचारियों को वो तमाम सुविधाएं दी जाती है, अपनी जान जोखिम में डालकर कर्मचारी काम करते हैं, और जब ऐसी घटना हो जाती है तो जिम्मेदार कौन होगा? जिम्मेदार वो कंपनी होगी, जिम्मेदार बिजली विभाग होगा। लगातार विद्युत विभाग के सामने मांग कर रहे थे, तमाम तरह की राहत की बात हुई, प्रशासन के सामने ये अपील की, कलेक्ट्रेट में ज्ञापन सौंपा, स्थानीय स्तर पर तमाम लोगों से चर्चा हुई और जन सहयोग से उनके इलाज के लिए, चूंकि वो हाथ अब उनको कटवाना पड़ेगा, उन्हें बाहर भेजा गया जहां उनका इलाज चल रहा है। चंदा इकट्ठा किया गया, आम जन के सहयोग से तमाम लोगों ने चंदा इकट्ठा किया, दो लाख रुपए से ज़्यादा का की राशि एकत्र हो गई। कलेक्टर से मांग की कि अब आप भी मदद करिए, कंपनी पर कार्रवाई हो, बिजली विभाग का जो रवैया है उस पर कार्रवाई हो। क्यों इस मुद्दे को दबाया जा रहा है, क्यों इस मुद्दे पर बात नहीं की जा रही है? सवाल यह भी खड़ा होता है कि जब इतना संवेदनशील मुद्दा है, युवाओं के रोजगार से जुड़ता है, जो युवा रोजगार की तलाश में ऐसी तमाम कंपनियों को ज्वाइन करते हैं, और स्थितियां क्या होती हैं? स्थितियां ये होती हैं कि जब ऐसी कोई विषम परिस्थिति आती है तो कंपनियां हाथ खींच लेती हैं, प्रशासन कोई कार्रवाई नहीं करता, प्रशासन चुप्पी साध लेता है, तब कौन बोले? तमाम सामाजिक संगठन से जुड़े हुए लोग, कुछ लोग निकलकर सामने आते हैं। राजनीतिक लोगों जो विपक्ष में हैं उनका उनकी प्रतिक्रिया तो भगवान ही जाने कि कब आएगी, कब इस इस युवा को न्याय दिलाने के लिए खड़े होंगे। लेकिन पवन तिवारी और इस प्रकार के कार्य करने वाले युवाओं को न्याय दिलाने के लिए आमरण अनशन कलेक्ट्रेट परिसर में, कलेक्ट्रेट के सामने रीवा में शुरू किया है। बड़ी बात यह है कि इस अनशन में पवन तिवारी के पिताजी उर्मिला तिवारी, कुंज बिहारी तिवारी, देवा भारती, देवतलाव, गिरीश प्रसाद द्विवेदी, ऐसे तमाम लोग जो उस क्षेत्र के रहने वाले हैं वो इकट्ठे हुए। और ये जो मांग है, चार सूत्री मांग जो पहले भी की गई थी, पहला पवन तिवारी को स्वास्थ्य सुविधा दी जाए, 25 लाख रुपए की सहायता दी जाए, चूंकि अब युवक का हाथ काटना पड़ेगा, आजीवन पेंशन, पत्नी को नौकरी, निकाले गए आउटसोर्स कर्मचारी की अविलंब वापसी, शासन द्वारा तय वेतन पर भत्ते के हिसाब से की जाए और दोषी कंपनी जो है ट्रिग, उसको उस उसमें जो जिम्मेदार अधिकारी हैं, जो कर्मचारी हैं, उन पर गिरफ्तार, उनको गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि ये लापरवाही के कारण ये हादसा हुआ था। पवन तिवारी का की वो तस्वीर जिन जिन लोगों ने देखी होगी जिसमें पूरा हाथ जल चुका है, हड्डियां गल गई हैं और वो हाथ अब काटना पड़ेगा। इलाज के लिए तमाम सामाजिक संगठन, लोग, जन समुदाय एकत्र हुआ, चंदा इकट्ठा किया, तब जाकर अब इलाज शुरू हुआ है। लेकिन ये आवाज़ सिर्फ एक युवा की नहीं है, ये आवाज़ ऐसे तमाम युवाओं की है जो इस तरह की कंपनियों में काम कर रहे हैं। ऐसी कोई भी घटना होने के बाद क्या रवैया होता है, प्रशासन कितनी मदद करता है, ये हमें और आपको समझना होगा। और कैसे ये लड़ाई आगे बढ़े, क्योंकि ये लड़ाई सिर्फ एक कंपनी तक सीमित नहीं है। आखिर जिम्मेदार प्रशासन इस तरह के मुद्दों पर क्यों नहीं बोलता, क्यों कार्रवाई नहीं की जाती है? प्राइवेट कंपनियां आउटसोर्स पे कुछ लोगों को नियुक्त करती हैं, कम पैसे में नियुक्तियां होती हैं, कम पैसा दिया जाता है, उनके सुरक्षा के उपकरण का क्या हुआ, किन किन सुरक्षा पैमानों के साथ वो काम करते हैं, कितने लोगों की नियुक्तियां की जाती है, कम लोगों को लोगों से काम कराकर बाकी का पैसा निकाला जाता है। ये सब कुछ एक बड़े खेल की तरह है। आज जब आमरण अनशन पर ये तमाम लोग बैठे, पीड़ित के पिता बैठे, कुछ पॉलिटिशियंस भी बैठे, तो आइए आपको सुनाते हैं कि उनका क्या कहना है, क्या मांगे थी और क्यों आमरण अनशन शुरू किया।
में बैठे हैं क्या मांगे हैं?
अ, हमने पूर्व में आदरणीय कलेक्टर साहब, मुख्यमंत्री महोदय और कमिश्नर साहब को ज्ञापन दिया था, जो पवन तिवारी के साथ घटना हुई और जिस तरह से उनके संबंधित विभाग और ठेकेदार ने दुर्व्यवहार किया, वो जीवन मौत से लड़ रहे हैं इसमें लता मंगेशकर हॉस्पिटल नागपुर में। हमने चार सूत्री मांगे का ज्ञापन दिया था और आज तक का टाइम दिया था दोपहर तक। हम लोगों की मांगों पे आज तक ध्यान नहीं दिया गया। उन्हीं मांगों को लेके हम पीड़ित पवन तिवारी के पूज्य पिताजी श्री उर्मिला तिवारी जी के साथ और वरिष्ठ समाजसेवी देवा भारती जी के साथ और अन्य लोग, निरंतर संख्या बढ़ रही है, अपने जीवन का बलिदान देने के लिए जब तक न्याय पवन तिवारी और पवन तिवारी जैसे युवाओं को नहीं मिलता तब तक अन्न का त्याग करके कलेक्ट्रेट के सामने आमरण अनशन पे बैठेंगे।